एक महिला ने अस्पताल में जब बच्चे को जन्म दिया तो उस बच्चे को अपने मुंह में पकड़कर एक कुत्ता वहां से लेकर भागने लगा, जिसके बाद वहां पर मौजूद लोगों ने देखा तो पूरे महिला अस्पताल में हड़कंप सा मच गया और अस्पताल की सुरक्षा पर भी सवाल खड़े हो गए। दरअसल अस्पताल में सोमवार को चार बच्चों का जन्म हुआ। उन चार बच्चों को उनके परिजन लेकर चले गए थे। तो फिर ये बच्चा जो अस्पताल के शौचालय में पाया गया और जिसे कुत्ता अपने मुंह में दबाकर ले जा रहा था, तो आखिर ये बच्चा कौन है? और यहाँ तक कि अस्पताल प्रशासन भी इस सवाल पर चुप्पी साधे हुए हैं। उसे भी नहीं पता कि जिस बच्चे को कुत्ता अपने मुंह में दबाकर ले जा रहा था वो कौन है और इस अस्पताल में कहाँ से आया। अस्पतालों से ऐसे मामले अक्सर सुनने और देखने को मिलते ही हैं। इसी कड़ी में एक बार फिर से ऐसा मामला प्रकाश में आया है। अब क्या है पूरा मामला आपको विस्तार से बताते हैं, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें। अब नमस्कार, आप देख रहे हैं जनता जंक्शन और मैं हूं आपके साथ श्वेता मिश्रा। ये पूरा मामला उत्तर प्रदेश के महाराजगंज के एक जिले अस्पताल का है, जहां एक नवजात बच्चे के शव को महिला अस्पताल के शौचालय में फेंक दिया गया। दरअसल महिला अस्पताल में सोमवार को नॉर्मल डिलीवरी हुई, जिसमें दो नवजात बच्चे एकदम ठीक-ठाक जन्म लिए। वहीं दो नवजात बच्चे मृत पैदा हुए, जिसमें से पहला बच्चा दोपहर में पैदा हुआ और दूसरा रात में। अस्पताल के लोगों का कहना है कि उन दोनों मृत बच्चों को उनके परिवार वाले अपने साथ घर लेकर चले गए, तो फिर अस्पताल में मृत बच्चा कहां से आया? जब लोगों को इस घटना का पता चला तो पूरे अस्पताल में हड़कंप सा मच गया। वहीं दूसरी तरफ जब कुत्ता शौचालय के डस्टबिन में फेंके गए नवजात का शव अपने मुंह में दबाकर बाहर निकल रहा था, तब लोगों की नजर उस पर पड़ी तो शोर मचाते हुए कुत्ते को घेर लिए, तो कुत्ता अपना जान बचाकर शव को छोड़कर वहां से भाग गया। कुत्ते के भागने के बाद लोगों ने उस नवजात बच्चे को अपने कब्जे में ले लिया। अब सवाल यह उठता है कि आखिर यह नवजात बच्चा शौचालय के अंदर आया कैसे, इसे वहां कौन छोड़ के गया? ये सारे घटना के बाद जब वहां के मुख्य चिकित्सा अधीक्षक डॉक्टर ए के द्विवेदी को पता चली तो उन्होंने तीन सफाई कर्मियों को नोटिस दिया और उनसे इस मामले पर जांच करने को बोला। वहीं पर इस नवजात बच्चे के शव को पोस्टमार्टम के लिए भी भेज दिया गया। वहां पर तैनात होमगार्ड सुरक्षा कर्मियों से भी पूछताछ की गई, यहां तक कि सीसीटीवी भी देखा गया, लेकिन कुछ पता नहीं चला। जब होमगार्ड ने शौचालय के डस्टबिन में चेक किया तो जिस कपड़े में नवजात के शव को लपेट कर डाला गया था और ग्लव्स भी वहां से बरामद हुआ। सदर कोतवाल ने बताया कि लिखित के आधार पर मुकदमा दर्ज की गई है, उसी आधार पर कार्रवाई भी की जाएगी। सीसीटीवी फुटेज द्वारा देखा गया तो उसमें कुछ युवक और कुछ महिला के ऊपर शक हो रहा है, तो सीसीटीवी को बार-बार देखा जा रहा है ताकि उससे कुछ पता चल सके। इसके साथ ही वहां पर मौजूद होमगार्ड और सुरक्षा कर्मियों से भी पूछताछ की जा रही है। इस मामले के सामने आने के बाद पूरे अस्पताल में हड़कंप सा मचा हुआ है और हर कोई यही सोच में डूबा है कि आखिर ये नवजात शव महिला अस्पताल के शौचालय में कैसे गया और वहां मौजूद होमगार्ड सुरक्षा कर्मियों में से किसी ने इस बच्चे के शव को देखा कैसे नहीं। अब क्या अस्पताल की सुरक्षा पर सवाल नहीं उठेंगे कि इतने होमगार्ड सुरक्षा कर्मियों के होते हुए भी ये नवजात शव अस्पताल के अंदर आया तो आया कैसे? इससे पहले भी ऐसे मामले बहुत बार सामने आ चुके हैं। कभी अस्पताल से बच्चे ही चोरी हो जाते हैं। अब इस पर आपका क्या कहना है कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। ऐसे ही खबर के लिए बने रहे हमारे साथ और देखते रहिए जनता जंक्शन। वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। धन्यवाद।